Good morning all of you, आप सबको मेरा सुप्रभात। You are heartily welcome in Vivekananda online classes. आप सबका हार्दिक अभिनंदन है विवेकानंद की इन ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों, आपकी जो टेक्स्ट बुक फर्स्ट फ्लाइट है उसका थर्ड चैप्टर अपना रनिंग था, जहाँ से मैंने इसे लेफ्ट का लेफ्ट किया था। इसमें दो छोटी छोटी उड़ने से संबंधित स्टोरियाँ हैं। फर्स्ट स्टोरी आपकी अभी वाले लेक्चर में अपन ने आप कर ली थी कि कैसे एक समुद्री पक्षी जो स्लेटी कलर का होता है, ऊंची आवाज़ में उसकी ध्वनि सुनाई देती है। उसके माता पिता उसके बहन भाई तो उड़ान भर लेते हैं एक चट्टान से, लेकिन वो उड़ने में असमर्थ रहता है। समुद्र के विस्तार को देख के वो डर जाता है, उसे लगता है कि मेरे पंख मुझे धोखा देंगे, इसलिए वो छलांग लगा नहीं पाता और उड़ नहीं पाता। अगर काश वो ऐसा कर पाता तो पंखों को फड़फड़ाना ही पड़ता मजबूरन और वो उड़ना सीख जाता। तो लेकिन उसके माता पिता उसे मोटिवेट करते हैं, वो फिर भी हिम्मत नहीं जुटा पाता। अंततः तो वो काफ़ी टाइम चौबीस घंटे भूखे रहने के बाद उसकी माँ उसके लिए एक मछली यानी मछली का टुकड़ा भोजन के रूप में लेके आती है और कैसे उसके पास आके रुक जाती है, ये सब अपन ने पिछले प्रीवियस लेक्चर में देखा। और वो मजबूरन उसे माँ के चोंच में रखे मछली के टुकड़े पे डाई लगाना ही पड़ता है और देखो उड़ने की क्या स्थिति सिचुएशन बनती है। He dived at the fish, जहाँ से मैंने लेफ्ट किया है पिछले लेक्चर में, वहीं से वो मछली पे गोता लगाता है। विद ए लाउड स्क्रीम, एक जोर की चीख के साथ ही felt outwards and downwards into space. अब वो जैसे ही गोता लगाता है तो वो महसूस करता है, कैसा महसूस करता है कि एक जोर की चीख के साथ वो आकाश में दूर नीचे की ओर गिरा। तब उसे लग रहा है, कैसा महसूस लग रहा है, देन ए मॉन्स्टर, एक महान दैत्याकार, टेरर यानी डर, सीज्ड हिम कि महान दैत्याकार आतंक ने या डर ने उसे जकड़ लिया हो, सीड यानी जकड़ लिया हो, him and his heart stood still, और उसे ये भी महसूस होता है कि मानो उसकी हृदय की धड़कनें वो रुक गई हो। He could hear nothing, वो कुछ नहीं सुन पाता है। But it only a lasted minute, लेकिन ये ज़्यादा लंबा नहीं चलता, एक क्षण के लिए सारी स्थिति रहती है, एक क्षण बाद ही चेंज हो जाता है। The next moment he felt his wings spread outwards, वो देखता है कि उसने अगले क्षण अनुभव महसूस ये महसूस किया कि उसके पंख बाहर की ओर फैल गए हैं, जो शरीर से बॉडी से चिपके रहते हैं, आउटवर्ड्स यानी फैल गए हैं। The wind rushed against his breast feathers, feathers यानी पंख, then under his stomach and against his wings. वो क्या महसूस करता है दो, दोस्तों की हवा उसकी छाती के पंखों से टकराती है पहले, फिर उसके पेट के नीचे की ओर और, और फिर फिर उसके पंखों के सामने की ओर गुजरने लगी। धीरे धीरे उसने महसूस किया। He could feel the tips of his wings cutting through the air. आगे चल के वो धीरे धीरे महसूस करता है कि मानो कि उसके पंख हवा को काट रहे हों, हवा को चीर रहे हों। He was not a falling Headlong now headlong से तात्पर्य दोस्तों अपना ये है कि सिर के बल। अब ये ऐसी स्थिति नहीं थी कि वो सिर के बल गिर रहा हो, अब वो सिर के बल नहीं गिर रहा था। पहले तो जैसे चट्टान से नीचे कूदा तो कुछ क्षण के लिए तो नीचे आएगा, लेकिन अब पंखों ने सपोर्ट कर दिया और वापस ऊपर उठने लग गया। तो इससे अब नहीं लग रहा था कि वो लंबे समय तक सिर के बल गिर रहा था। He was soaring gradually downwards and outwards. इस वह धीरे धीरे नीचे की ओर तथा बाहर की ओर उड़ान भर रहा था। डाउन वार्ड्स यानी नीचे की ओर, आउटवार्ड्स यानी बाहर की ओर। He was no longer afraid. अब वो डरा हुआ नहीं था, उसका डर अब लंबे समय तक उसके साथ नहीं था। He just he just felt a bit dizzy, then he flapped his wings once and he soared upwards upwards गा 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 गाव कोल आहा। फिर उसने एक बार अपने पंखों को फड़फड़ाया और ऊपर की और ऊंची उड़ान भरी और ये बोल रहा है कि गा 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 गाव कोल आ। उसकी माँ देखो अब उसे कैसे सपोर्ट करती है नेक्स्ट सेंटेंस में। His mother swooped past him. उसकी माँ उसके सामने झपट्टा मारते हुए गुजरी। उसे सपोर्ट मिला कि माँ की नज़दीकी का, माँ की पंखों की हवा जब उसके पास आई तो उसे लगा कि मेरी फैमिली मेरे पास है। दोस्तों, her wings making a loud noise. उसके पंखों की जोर की आवाज़ निकल रही थी माँ के पंखों की। He answered her with another scream. जब उसकी माँ उसके पास से गुजरी तो उस, उसने दूसरी चीख के द्वारा उसे अपनी माँ के, माँ को जवाब दिया, स्क्रीम यानी चीख भरकर। Then his father flew over him screaming. तब उसके पिताजी चीखते हुए उसके ऊपर से उड़े, और यानी ऊपर से। He saw his two brothers and his sister flying around him, cavorting and his banking and soaring and diving. आगे वो देखता है कि उसके दोनों भाई बहन उसके चारों ओर उछल कूद करते हुए, तिरछी उड़ान भरते हुए, <clears throat> ऊंचाई पर उड़ते हुए, गोता लगाते हुए उसके आसपास नज़र आ रहे हैं, जिसको देख के वो बड़ा प्रसन्नचित होता है। He saw his two brother, ये हो चुका। Then next देखें आगे। Then he completely forget that he had not always been able to fly. अब वो पूर्णतः भूल जाता है, पूरी तरह भूल जाता है कि वो हमेशा उड़ने में समर्थ नहीं था, क्योंकि कुछ समय पहले तो वो उड़ने में असमर्थ ही था, लेकिन इस चीज़ को वो भूल जाता है दोस्तों। And commanded himself to dive and soar and carve shrieking shrilly. और उसने अब गोता लगाने की, ऊंची उड़ान भरने की और तिरछी उड़ान भरने की खुशी से चीखते हुए स्वयं अपनी प्रशंसा की उसने। He was near the sea, अब वो बिल्कुल समुद्र के नज़दीक था। नाउ यानी अब, फ्लाइंग स्ट्रेट ओवर इट, अब वह सीधा उसके ऊपर उड़ रहा था।
Facing straight out over the ocean, महासागर के ऊपर वो उड़ रहा था दोस्तों। इस समय उसने अपने नीचे एक विशाल हरे महासागर को देखा। He saw a vast green sea beneath him, अपने नीचे एक बहुत बीनीथ यानी नीचे बहुत ही ग्रीन हरा वास्ट यानी विशाल महासागर को देखा। With little ridges moving over it and it turned his beak sideways and a cawed amusedly. वो क्या देखता है कि महासागर के ऊपर छोटी छोटी लहरों की लकीरें गतिमान थी और उसने अपनी चोंच को अगल बगल दोनों ओर घुमाया और देखता है और कुछ और खुशी से काँव काँव करता है दोस्तों। साइडवेज यानी दोनों तरफ, और काउड एम्यूजली यानी खुशी से काँव काँव, एम्यूजली यानी खुशी, काउड यानी काँव काँव करना। पक्षी की मोस्टली यही आवाज़ होती है दोस्तों। मनुष्य स्पीक करता है, जो लॉइन होता है वो रोरड करता है, जो आपकी केट होती है वो म्याऊं करता है, जो डंकी होता है वो ब्रेक करता है, रेंगता है, सबकी अलग अलग होती है दोस्तों। His parent and, and his uh, brothers and sister had landed on this green flooring ahead of him. Uh, उसके माता पिता, उसके भाई बहन और उसके आगे ही हर उसके आगे इस हरे समुद्र पे पानी पे उतर चुके थे। दे वर बेकनिंग, वो इशारा कर रहे थे टू हिम, उसे भी उतरने के लिए। कॉलिंग श्रिली और चीख रहे चिल्ला रहे थे। He dropped his legs to stand on his green sea. तब जाके उसने हरे समुद्र पे खड़े होने के लिए अपनी टांगे समुद्र पर रखी। His legs sank into it, उसकी जो टांगे थी वो समुद्र पे रखने के बाद पानी में डूब गई। सैंक यानी डूबना। His screamed with fright and attempt to rise again flapping his wings. वो डर गया, चीखने चिल्लाने लगा और वापस अटेम्प्ट उसने प्रयास किया वापस ऊपर उठने के लिए। But he was a tired, लेकिन वो बहुत अधिक टायर्ड यानी थका हुआ था। एंड वीक विथ हंगर, और भूख से भी कमज़ोर पड़ चुका था। And he could not rise, इसलिए वो दोबारा ऊपर नहीं उठ सक उठ सका। एग्जॉस्टेड यानी थकान से। बाय the strange exercise, क्योंकि अब से पहले वो विचित्र प्रकार का अनेक प्रकार का व्यायाम कर चुका था उड़ने के लिए। His fist his feet sank into the green sea, उसके हरे समुद्र में उसके पाँव तो डूब गए। एंड then his बेली, तब उसके जो पेट है तोंद है वो टच it, पानी से को टच करता है। It and he sank no farther, तो वो देख महसूस करता है कि पाँव ही डूबे हैं, उससे ऊपर का जो पेट वाला पार्ट है वो पानी के नीचे नहीं जा रहा। He was floating on it, अब वो पानी पे फ्लोटिंग यानी तैरने लग गया।
एंड अराउंड हिम और उसके चारों ओर his family वर स्क्रीमिंग चीख रही चिल्ला रही है प्राइजिंग उसकी प्रशंसा कर रही है उसकी फ़र्स्ट फ़र्स्ट फ़्लाइट की फ़र्स्ट उड़ान की। Him and their beaks were offering him a scraps of dog fish और उसका पूरा परिवार, उसको डॉग एक जो मछली का रूप है दोस्तों, एक खाने वाली डॉग फ़िश एक छोटी शार्क मछली होती है समुद्र में, उसके उन मछलियों को उठा उठा के उसके आगे उसका पूरा परिवार were offering him scraps to dog fish उसे खाने के लिए डॉग फ़िश के टुकड़े दे रही है। He had made his first flight इस तरीके से सीगल ने अपनी पहली उड़ान बढ़ ली थी, पहली उड़ान कंप्लीट कर ली थी। दोस्तों, इस तरीके से your chapter has completed here आपका जो ये चैप्टर था वो यहाँ पूर्ण होता है। Please listen this audio again and again इसे बार बार सुने and try to it to understand it with word meaning और इससे वर्ड मीनिंग के साथ समझने का प्रयास भी करें। Okay best of luck.